तो यह आपको बता दे कि अर्विन केज्रिवाल से CBI के पूछताच को लेकर के अनिल विज ने तंज कसा है आपको बता दे कि अर्विन केज्रिवाल ने CBI जांच को लेकर के सवाल उठाये थे जिस पर पलटवार करते हुए अनिल विज ने कहा कि CBI अगर जाच के लिए और पूछताच के लिए बोला रही है तो जरूर कुछ ना कुछ CBI के पास होगा और ये भ्रम में किज्रिवाल रहना छोड़ दें इसके साथ उन्होंने कहा कि बड़े बयान और भीड़े कठा करने की बजाए उनको CBI का साथ देना चाहिए CBI हमारे देश की बहुत बड़ी पर्मानित और सम्मानित संस्ता है और CBI का अगर नोटिस आया है तो जरूर कुछ ना कुछ उनके पास होगा इनको ये भील्ड बढ़का कठा करने की बजाए बड़ी बड़े ब्यान देने की बजाए एक अच्छे नागरी की तरह जाकर CBI को कौपरेट करना चाहिए और उनके साथ जो वो उच्छना चाहते हैं वो इमानदारी से बताना चाहिए ये तो उनके जो है ना ब्रहम है सपने है उनको आते हैं बिरा मतलब हर अवकत हो भाजबा के सपने आते हैं मैंने जैसा पहले कहा कि CBI एक इंडिपेंडनेंट संसा है उसमें किसी का तखल है CBI हमारे देश की बहुत बड़ी पर्मानित है तो यह आपको बताते कि आनिवेज ने राहूल गांदी के विपक्ष को एक जुट करने वाले बयान पर भी तंजिकासा उन्होंने कहा कि यह जितने भी विपक्षी दलके नेता हैं इनके पास्ट को भी देखना पड़ेगा क्योंकि ये कभी किसी के साथ मिल जाते हैं कभी किसी के साथ खड़े हो जाते हैं कि एक तुटना व्पख्ष है है आपको इनका पास्ट देखना पड़ेगा कि कहके साथ जोड़ जाता है कुछ कि इनकी कोई एक विचारधरा नहीं है, इनका कोई एक नेता नहीं है, इनके पास कोई एक नीती नहीं है, तो ये कभी भी जो है, ये अपना